सरीर के इन अंगों पर तिल का होना बहुत ही सुम माना जाता है कई लोगों के सरीर पर तिल होना अंगों को बहुत ही सुन्दर और आकरसन बना देते हैं आई ये जानते हैं सरीर के किन अंगों पर तिल होने से धन्मान होने के संकेद मिलते हैं नमबर बन इस्तरी के बाई हतेली के बीच में तिल हो तो अधिसुम माना जाता है ऐसी इस्तरी के पास धन का अभाव कभी नहीं रहता है और हाथ के अंगुलियों से लेकर हतेली के बीचों बीच में कहीं भी तिल का होना और अगर हतेली के बंद कर मुठी बना लेने पर तिल यह changing दिखाईय देता है तो समझें ऐसे बेक्ति के पास अधिक धन के समभवना बनी रहती सी तरहएं कि पूरुस के दाहिने चाहत पर इसी प्रकार परिक एली पर की संगेत आगे अगर अगर अरत के दाहिने हतु- मजा आएका और खर्च होता जाये। उसके रामा पुरुस के बाएं हथेली पर तिल है तो उसके पास भी धन तो आएगा और लेकिन खर्ट होता जाएगा इस तरह पुरुस के दाहिने गाल पर तिल का होना धन सुख एस्वर होना बताता है इस तरह से अपने जीवन में धन की कमी नहीं रहती है ऐसे बेकिती किसी भी तरह से अपने जीवन में धन अवशी ही जमा कर लेते हैं